मुंबई में निर्भया जैसी दिल दहला देने वाली दरिंदगी की वारदात सामने आई, जहां एक महिला के साथ बलात्कार की वारदात को अंजाम दिया गया. रेप के बाद आरोपी ने महिला के प्राइवेट पार्ट में रॉड डाल दी. इस घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस हरकत में आ गई. ये शर्मनाक वारदात मुंबई के साकी नाका इलाके की है, जहां खैरानी रोड पर एक तीस वर्षीय महिला के साथ पहले बलात्कार किया गया और रेप के बाद आरोपी ने उसके प्राइवेट पार्ट में रॉड डाल दी. महिला को बहुत गंभीर हालत में अस्पताल पहुंचाया गया. इस मामले में जानकारी होने के बाद पुलिस ने दबिश देकर एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया. घटना की जानकारी मिलते ही डी सी पी और अतिरिक्त पुलिस आयुक्त साकी नाका थाने पहुंच गए. पुलिस को आशंका है कि इस वारदात में और भी आरोपी शामिल हो सकते हैं. पुलिस इस मामले में पकड़े गए आरोपी से पूछताछ कर रही है.
पुलिस कंट्रोल पे फोन आए थे। एक आदमी ने फोन करके ऐसा बताया गया कि एक आदमी और एक औरत के बीच में झगड़ा हो रहा है, आदमी औरत को मार रहे, जल्दी से जल्दी यहाँ पे पुलिस का मदद भेज दीजिए, ऐसा फोन आए थे। तुरंत वहाँ पे दस पंद्रह मिनट दस मिनट के अंदर साकीनाका पुलिस स्टेशन का नाइट का टीम वहाँ पे पहुंची थी। पहुंचने पे वहाँ पे एक टेम्पो के अंदर एक लेडी उसमें इंजर हुई थी, कुछ ब्लड भी आ रहे थे, ऐसा स्थिति में मिली थे। मिलने के बाद हम तुरंत राजवाड़ी हॉस्पिटल में तो पुलिस ने लेके गए। राजवाड़ी हॉस्पिटल उसका एडमिट करके उसका ट्रीटमेंट शुरू किए थे और राजवाड़ी हॉस्पिटल में डॉक्टर्स ने उसमें ओपिनियन दिए थे, lacerated wound involving vagina perineum anus, ऐसा ओपिनियन दिए थे। ओपिनियन देने के बाद एफ I R दाखिल किया। एफ I R दाखिल करने के बाद सी सी टी वी फुटेज का आधारित और उनकी गोपनीय इंफॉर्मेशन का आधारित में एक आरोप एक आरोपी को अरेस्ट किए थे। आरोपी का नाम है मोहन चौहान, उम्र पैंतालीस इयर्स है और उसका आगे का इन्वेस्टिगेशन चालू है।
विक्टिम क्रिटिकल है सर? सर विक्टिम की अगर मेडिकल कंडीशन बता पाए।
विक्टिम के ऊपर ऑपरेशन हुई थी और क्रिटिकल है।
सत्यप्रकाश सोनी इस वक्त हमारे साथ मुंबई से संवाददाता जुड़ चुके हैं. सत्यप्रकाश, जिस तरीके से महिलाओं पर दिन ब दिन ये सब केसेस देखने को मिलते हैं, पहले दिल्ली में एक समय पर निर्भया केस देखने को मिला था जहां पर सेम यही वारदात देखने को मिली थी, अब मुंबई में भी निर्भया जैसी दिल दहला देने वाली दरिंदगी ये देखने को मिली है. क्या कुछ अपडेट है आपके पास?
जी प्रियंका, बिल्कुल। जिस तरह से दो हज़ार बारह में निर्भया कांड हुआ था, ठीक उसी तरह से मुंबई में एक बार फिर से निर्भया कांड जैसी घटना सामने आई है। निर्भया कांड जो दिल्ली वाला हुआ था वो चलती बस में हुआ था। यह एक सड़क के किनारे खड़ी प्राइवेट टेम्पो के अंदर हुई है, जिसमें एक बत्तीस साल महिला के साथ न सिर्फ रेप किया गया बल्कि जानबूझ के उसके प्राइवेट पार्ट को चोट पहुंचाया गया, इसमें उसकी हालत बेहद गंभीर हो गई। करीब रात साढ़े तीन बजे लथपथ खून से जब उसको एक फोन आता है पुलिस को कि एक महिला के साथ एक पुरुष जो है जमकर मारपीट कर रहा है, उसको मार रहा है। उसके बाद मुंबई पुलिस जो है मौके पर पहुंचती है, महिला को तुरंत हॉस्पिटलाइज करती है, जिसको घाटकोपर के राजावाड़ी हॉस्पिटल में भर्ती किया जाता है। लगातार पुलिस तफ्तीश करते हुए मोहन चौहान नामक एक पैंतालीस वर्षीय शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। यह जानकारी मिल रही है कि महिला की हालत अभी भी बेहद ही नाजुक है, क्योंकि जिस तरह से कल जॉइंट सी पी ने कहा है कि स्थिति बेहद ही नाजुक है, कुछ भी हो सकता है, उसको लेकर लगातार मुंबई पुलिस जांच कर रही है। लेकिन एक बार बता दें कि यह बेहद ही हृदय विदारक घटना है कि इस तरह की मुंबई जैसे शहर में और देर रात के अंधेरे में इस तरह की चीजें होती है। और मुंबई पुलिस ने हालांकि पकड़ जरूर लिया है, लेकिन लोगों के मन में कहीं न कहीं यह जहन में बना हुआ कि इस तरह की स्थिति दोबारा ना हो, उसको लेकर मुंबई पुलिस लगातार काम कर रही है। जी।
धन्यवाद सत्यप्रकाश इस तमाम जानकारी के लिए। तो महिलाओं पर दिन ब दिन ऐसे ही वारदात देखने को मिलते हैं, लगातार ये दरिंदगी देखने को मिलती है। पहले दिल्ली में ये दरिंदगी देखने को मिली थी, लेकिन अब मुंबई में भी निर्भया जैसी दरिंदगी देखने को मिली है।